Hello friend, welcome again my channel the bridge. मैं Suresh patel आपके अपने चैनल THE BRIDGE में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज के इस lecture में हम Electric current के बारे में पढ़ने वाले हैं, अर्थात विद्युत धारा के बारे में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो Electric current, Electric current क्या होता है? Electric current अर्थात किसी भी तत्व पदार्थ या किसी चालक में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को हम Electric current कहते हैं, या दूसरी भाषा में हम यह भी कह सकते हैं कि आवेश प्रवाह की दर को हम Electric current अर्थात विद्युत धारा कहते हैं। तो चलिए उसको समझ लेते हैं। मान लीजिए यह एक चालक है, चालक अर्थात कंडक्टर है, ठीक है। तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन के प्रवाह हो गए, उसको किसी भी चालक में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को हम क्या कहेंगे? Current कहेंगे, ठीक है। तो किसी भी चालक में इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को हम Electric current कहते हैं, या आवेश प्रवाह की दर को हम Electric current कहते हैं। Electric current को हम आई से डिनोट करते हैं, ठीक है। और Electric current बराबर Q बाई टी होता है, जिसको हम एम्पियर कूलम सेकेंड भी लिख सकते हैं, ठीक है। और जो Electric current की एसआई यूनिट होती है वह एम्पियर होती है, ठीक है। और एम्पियर को हम कूलम पर सेकेंड भी लिख सकते हैं। अर्थात हमको Electric current की यूनिट पूछेगी, वहां पर एम्पियर, अ, ऑप्शन में दिया होगा या फिर कूलम पर सेकेंड दिया होगा, और अगर दोनों दिया होगा तो दोनों को हम राइट करेंगे, ठीक है। तो Electric current की यूनिट जो होती है वो एम्पियर होती है, और एम्पियर ना दिया हो तो कूलम पर सेकेंड दिया होता है, ठीक है दोस्तों। ओके, मान लीजिए ये एक चालक है और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन प्रवाह हो रहे हैं, ठीक है। तो इस कंडक्टर का हम एक कोई बिंदु ले लेते हैं, मान लीजिए ये एक बिंदु है, ठीक है। तो इस बिंदु को जैसे कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा तो मान लीजिए एक इलेक्ट्रॉन फ्लो हुआ, ये इस बिंदु को क्रॉस कर गया, बाकी दूसरा इलेक्ट्रॉन आया, ये भी इसको क्रॉस कर गया। ऐसे ही इलेक्ट्रॉन एक साइड से दूसरे साइड की ओर फ्लो हो, होकर जाएंगे। जैसे अब हमने एग्जांपल के लिए दो, अ, इलेक्ट्रॉन को दर्श-, दर्शाया है, वैसे ही यहाँ पर इस बिंदु को six point twenty five into ten to the power eighteen electron इस बिंदु को क्रॉस करके चले जाएंगे। अर्थात इस चालक में से किसी एक बिंदु पर six point twenty five into ten to the power eighteen electron इस बिंदु से प्रवाहित हो जाएंगे, तो उसमें से एक एम्पियर करंट प्रवाहित हो जाएगा। अर्थात एक एम्पियर करंट के प्रवाह, प्रवाहित को हम क्या कहते हैं, मतलब अर्थात six point twenty five into ten to the power eighteen electron के प्रवाह को हम एक एम्पियर कहते हैं। या हम एक कूलम, एक कूलम को six point twenty five into ten to the power eighteen electron भी कहते हैं। अर्थात एक, एक इलेक्ट्रॉन के एक, एक कूलम के बराबर six point twenty five into ten to the power eighteen electrons होते हैं। मान लीजिए हम किसी चालक में एक एम्पियर का करंट एक सेकेंड के लिए प्रवाहित कर दे, तो उसके अंदर से एक कूलम आवेश प्रवाहित होगा। ठीक है, क्लियर? ओके। जो करंट के फ्लो की गति जो होती है, जो स्पीड होती है, वो प्रकाश के फ्लो की गति के बराबर होती है। अर्थात कर-, ये करंट के फ्लो की जो स्पीड होती है वो प्रकाश के फ्लो के स्पीड के बराबर होती है। अर्थात करंट के फ्लो की स्पीड होती है three into ten to the power eight metre per second. अर्थात करंट इतनी स्पीड से प्रवाह होता है और इतनी ही स्पीड से लाइट भी प्रवाहित होती है। तो ये पॉइंट भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। ठीक है दोस्तों। और जो Electric current है, Electric current वह एक अदिश राशि है। ठीक है, Electric current जो है वह एक अदिश राशि है। ओके, दूसरा बात, जो Electric current जो है वो हमेशा क्लोज पाथ में ही प्रवाहित होता है। अर्थात Electric current को प्रवाहित करने के लिए क्लोज सर्किट का होना बहुत ही अनिवार्य है। अगर क्लोज सर्किट नहीं होगा, ओपन सर्किट होगा, तो ओपन सर्किट में करंट प्रवाहित नहीं होता। मान लीजिए अगर ये, अ, क्लोज सर्किट है तो इसमें से इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे और इस डायरेक्शन में Current प्रवाहित होगा। और यदि हम यहाँ पे इस सर्किट को ओपन कर दें तो इसके अंदर से Current का फ्लो नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अब दूसरा पॉइंट देखिए, Current जो है हमेशा प्रवाहित होने के लिए लो रेजिस्टेंस का पाथ ही चुनता है। अर्थात मान लीजिए ये Current आ रहा है, ये एक सर्किट है मान लीजिए, ठीक है, और ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। तो मान लीजिए Current को ए बिंदु से बी बिंदु तक जाना है और उसके बीच में दो रेजिस्टेंस पड़ते हैं। मान लीजिए ये रेजिस्टेंस 10 ओम का है और ये रेजिस्टेंस 2 ओम का है, ठीक है। तो Current जो फ्लो होगा, Current आई जो फ्लो होगा वह हमेशा लो रेजिस्टेंस वाला रास्ता ही चूज करेगा। अर्थात Current फ्लो होगा वो ए बिंदु से आएगा और लो रेजिस्टेंस 2 ओम है तो 2 ओम से होते हुए पॉइंट बी में पहुँच जाएगा, ठीक है। तो Current हमेशा लो रेजिस्टेंस वाला पाथ ही चूज करता है, ठीक है दोस्तों। ओके, अब हम इलेक्ट्रॉन और Current के फ्लो होने की कंडीशन को देख लेते हैं। मान लीजिए ये एक सर्किट है, ठीक है, ये एक सर्किट है, ये उसका निगेटिव पॉइंट है और ये पॉजिटिव पॉइंट है, ठीक है, पॉजिटिव निगेटिव, ठीक है। ये क्या है, सोर्स है, मान लीजिए सोर्स है, ठीक है। तो इस सर्किट में जो इलेक्ट्रॉन का फ्लो जो होगा वह निगेटिव साइड से इलेक्ट्रॉन निकलकर निगेटिव से होते हुए पॉजिटिव की ओर आएगा और जो Current का फ्लो होगा वह पॉजिटिव की ओर से निगेटिव की ओर Current का फ्लो होगा। ठीक है दोस्तों, तो I hope, मैं आशा करता हूं कि Current के बारे में बेसिक चीज़ें आप जान गए होंगे और जो नेक्स्ट lecture है उसमें भी हम, अ, नया टॉपिक को लेकर आएंगे। उसके बाद में ये छोटी-छोटी बेसिक चीज़ें कवर होने के बाद में जो आगे का हमारा स्टडी होगी उसको फिर इन सब के बेस के ऊपर हम डीप में जाकर पढ़ेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूं कि आज का lecture आपको अच्छा लगा होगा और इस lecture को अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें और लाइक सब्सक्राइब कमेंट करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़िया रहिए और lecture को देखने के लिए धन्यवाद।